तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस अपनी बात को शुरू करेंगे WWE Backlash 2024 and Cody Rhodes से। तो Cody Rhodes किसके अगेंस्ट डिफेंड करेंगे अपनी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप Backlash के अंदर? रेसलमेनिया के बाद का पहला पीएलई होने वाला है एंड Cody Rhodes ने यहाँ पे पोस्टर बॉय, तो किसके अगेंस्ट वो करेंगे अपनी टाइटल डिफेंड? ऐसे में भाई ये क्वेश्चन कल तक बहुत मैसिव क्वेश्चन था, लेकिन अभी ये काफी ज़्यादा शॉर्ट हो चुका है। आज का स्मैकडाउन अगर आपने देखा होगा तो आपको आइडिया लग गया होगा कि LA Knight and AJ Styles दोनों में से कोई एक ही होने वाला है जो कि कोडी को फेस करेगा Backlash के अंदर। अब LA Knight AJ Styles का ये रीमैच होगा रेसलमेनिया वाला, हालांकि वहां पे AJ Styles हारे थे, यहाँ पे AJ Styles के जीतने के चांसेस ज़्यादा बताए जा रहे हैं। बैटिंग ऑड्स फेवर कर रही है AJ Styles को एंड AJ Styles ही पॉसिबली Backlash के अंदर Cody Rhodes को चैलेंज करेंगे उनकी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए। हालांकि अभी आगे जितने भी जो मैचेस होंगे कोडी के तीन चार पीएलई में या पाँच पीएलई में, SummerSlam से पहले तक जितने भी मैचेस हैं भाई वो काफ़ी ईजी टू प्रेडिक्ट है। एंड अगर SummerSlam में रॉक के अगेंस्ट मैच होगा तभी वो अनप्रेडिक्टेबल होगा, नहीं तो भाई ऐसे सारे मैचेस प्रेडिक्टेबल ही जाएंगे। तो हमें पता है AJ Styles हारेंगे, बट ठीक है, एक अच्छा मैच होगा ये। AJ Styles भी एक लेजेंड है एंड Cody Rhodes उभरते हुए सितारे हैं, तो एक अच्छा मैच बन सकता है। इन रिंग केमिस्ट्री भी अच्छी हो सकती है because दोनों भाई, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो दोनों के दोनों भाई लगभग लगभग सेम बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, ऑलमोस्ट दोनों ने सेम जगह पे कंपीट कर रखा है। आ, वो अलग बात है कि AJ Styles AEW में नहीं गए, वरना जापान वगैरह में दोनों जाके कंपीट कर चुके हैं। तो Cody Rhodes भाई अभी के हिसाब से Backlash के अंदर डिफेंड करेंगे अपनी undisputed championship against the phenomenal one AJ Styles. बाकी LA Knight still contendership के लाइन में लगे हुए हैं, लेकिन उनके चांसेस थोड़े कम बताए जा रहे हैं बैटिंग ऑड्स वगैरह सब में। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि WWE Survivor Series 2024 को लेकर। तो भाई ऐसी एज सच कोई ऑफिशियल डेट वगैरह निकल के सामने नहीं आई है, लेकिन एक अपडेट है Survivor Series को लेकर, मैं आपको वो बता देता हूँ। कहा जा रहा है रेसलिंग ब्लॉग की तरफ से, War Games has been discussed to possibly take place this year, no official decision has been made yet. तो पिछले दो सालों से हम लोग देख रहे हैं कि WWE जो है ना Survivor Series के अंदर WarGames करा रही है एंड बेटर हो रहा है, मजाक से हटके भाई अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है। हालांकि ट्रेडिशनल फाइव वन फाइव वाले जो मैचेस होते थे रॉ स्मैकडाउन के भाई वो भी कोई बेकार नहीं थे, वो मैं स्टिल चाहता हूँ कि हो, लेकिन WarGames वाले भी कम नहीं है। तो पिछले दो साल से ये चीज़ हो रही है, लेकिन हर साल सेम क्वेश्चन उठता है कि क्या ये चीज़ इस साल भी होगी, because ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं निकल के सामने आई है कि हाँ अब ये परमानेंट हो गया, हर साल होगा। तो ऐसे में अभी कहा जा रहा है कि WWE इसको डिस्कस कर रही है, ये प्लान्स के अंदर है। हालांकि अभी के हिसाब से कुछ भी ऑफिशियल डिसीजन नहीं लिया गया, लेकिन स्टिल ये इस साल भी प्लान्स में है एंड इस साल भाई स्कोप और ज़्यादा है, आपके पास फैक्शंस बहुत सारी है, रोस्टर एक्सपैंड हो रहा है, tama tonga, Jacob Fatu, बहुत सारे सुपरस्टार्स आ रहे हैं एंड मे बी जो ब्लड लाइन वाली स्टोरी है भाई यहाँ पे और ज़्यादा आगे पीक पे जा सकती है अगर WarGames मैच में लेकर जाओगे तो। तो अभी के हिसाब से भाई WarGames स्टिल इस साल के लिए भी प्लान्ड है अभी के हिसाब से तो। बाकी वक्त बताएगा कि ऑफिशियल डिसीजन क्या होता है। एंड Survivor Series वही आपका अक्टूबर नवंबर के आसपास होगा, नवंबर या अक्टूबर में, तो वहाँ पे ही आपको पता चलेगा कि वहाँ ब्लड लाइन का WarGames मैच होगा या फिर Raw versus SmackDown traditional match आपको देखने को मिलेगा। अभी टाइम है, लेकिन WWE बहुत लंबी प्लानिंग करती है, स्पेशली ट्रिपल एच एरा के अंदर लॉन्ग टर्म बुकिंग है, तो सब कुछ पहले से चल रहा होता है। तो अभी के हिसाब से ये कुछ अपडेट है WarGames को लेके। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Jade Cargill को लेके। तो भाई Jade Cargill जब से WWE के अंदर आई है, जब से उन्होंने साइन करा है, उनको लेके भाई हमेशा कंट्रोवर्सीज होती रहती है, कोई कुछ कहता है तो कोई कुछ कहता है। अभी jade cargill ने फाइनली आज एक टैग टीम मैच के अंदर एक नॉर्मल स्मैकडाउन के एपिसोड में कम्पीट करा, बियांका ब्लेयर के साथ वो टैग कर रही थी, लेकिन इस मैच से लोग नाखुश हैं। एईडब्ल्यू के अंदर भी ये चीज़ होती थी, कोई नई चीज़ नहीं है, एंड WWE के अंदर भी धीरे धीरे ये चीज़ स्टार्ट हो रही है। पॉइंट आउट ये करा गया कि जो jade cargill है भाई, उन्होंने सिर्फ तीन मूव्स लगाए हैं, सिर्फ और सिर्फ तीन मूव्स मैच फिनिश करने के लिए, एंड ये चीज़ लोगों को बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। लोग कह रहे हैं कि आपने इतना टाइम लिया साइन करने के बाद, इतने महीने लगाए इनको टेलीविजन पे लाने के लिए। ट्रिपल एच कह रहे थे कि वो आंखना चाहते हैं jade cargill को एंड इंप्रूव करके लाना चाहते हैं। उसके बाद वो रंबल में आई, then WrestleMania में आई, एंड अभी स्मैकडाउन में ऐसा सरा हुआ मैच दे रही है, इतने कम मूव सप्लाई कर रही है, तो भाई इतना इन्होंने फिर वो क्यों लिया, इतना ब्रेक क्यों लिया WWE से साइन करने के बाद? सीधा साइन करके आ ही जाती जब अगर ऐसे ही मैचेस देने थे तो। तो कहा जा रहा है कि इंप्रूवमेंट की अभी भी जरूरत है, अब या तो ब्रेक लेके वापस से इंप्रूव करके आए, नहीं तो भाई फिर इतना हाइप ना बनाया जाए कि jade cargill है, ये है वो है। हाइप किस बात की जब आप रसल ही नहीं कर पा रही हो तो, जो कि रिंग में आपको वही करना होता है। ये ऐसे सवाल उठ रहे हैं, हालांकि अभी इसके ऊपर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया है jade cargill का, एंड I hope so कि आए भी ना, because जितना ज़्यादा इस चीज़ पे भाई आप फोकस करोगे उतना ही आपका और ज़्यादा ख़राब होगा आगे आने वाला परफॉर्मेंस। तो बेटर है कि ना ही वो फोकस करे इस चीज़ पे। लेकिन मेरे क्या ओपिनियन से तो भाई जहाँ तक मुझे लगता है कि इंप्रूवमेंट में टाइम तो लगेगा ही लगेगा। परफॉर्मेंस सेंटर में ट्रेन करना एंड उसके बाद रिंग में आके रसल करना, दोनों में बहुत मैसिव डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा अंतर है। तो इसलिए दोनों को कंपेयर हम नहीं कर सकते, दोनों चीज़ सेम नहीं है। लेकिन स्टिल हाँ कहीं ना कहीं कमी तो है, धीरे धीरे होप करेंगे कि ये चीज़ कहीं ना कहीं सॉल्व हो जाए, अंदर ही अंदर, ज़्यादा इसको लाइमलाइट ना मिले। Because अगर ये चीज़ भाई ऐसे ट्रेंड बन जाएगी, अगर सबके सब हर मैच में फोकस करेंगे कि ये कितने मूव्स लगा रही हैं, तो then Goldberg बनने में टाइम नहीं लगेगा। आप कह सकते हो विमेंस डिवीजन की गोल्डबर्ग बन जाएंगी, because moves अभी बहुत कम है एंड होप करेंगे कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा मूव्स इनको मिले एंड लंबे मैचेस हो रैदर देन स्क्वैश मैचेस। तो यही कंप्लेन है फैंस की। अभी आप इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट करके जरूर से बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग roman reigns के बारे में। अब तो भाई समझ में नहीं आ रहा ट्राइबल चीफ बोला जाए या फिर नहीं बोला जाए, because पता नहीं ट्राइबल चीफ है कौन, या तो सोलो है या तो रॉक है। वैसे रॉक के ज़्यादा चांसेस हैं, इसको लेकर मैंने पिछले वीडियो में बातें करी है, तो ऊपर आई बटन वीडियो आ रही होगी, फटाफट से क्लिक करो, जाके चेकआउट करो, इंपॉर्टेंट है। अभी roman reigns का SummerSlam STATUS क्या है भाई, इसको लेके थोड़ी अपडेट है, कुछ अनसर्टेन लग रहा है रोमन का STATUS SummerSlam के लिए। अपडेट मैं आपको बता देता हूँ। कहा जा रहा है as of this moment Roman Reigns is still scheduled to take an indefinite break from WWE, but as of a couple days ago Roman Reigns was scheduled to be part of SummerSlam. कहा जा रहा है कि अभी से कुछ दिनों पहले Roman Reigns शेड्यूल्ड थे SummerSlam के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए, वहां पे कंपीट करने के लिए क्लीवलैंड के अंदर, लेकिन अभी Roman Reigns वापस से शेड्यूल्ड हैं इनडेफिनेट ब्रेक के लिए, इनडेफिनेट टाइम ऑफ के लिए। मैंने आपको ये भी कल बताया कि Roman Reigns जो कि पहले एडवर्टाइज थे SummerSlam से पहले वाले आखिरी स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए, वहां से भी उनको रिमूव कर दिया गया, पुल कर लिया गया। तो अब शायद प्लान्स चेंज कर दिए WWE ने एंड Roman Reigns शायद और लंबे समय के लिए बाहर रहेंगे। एंड इनडेफिनेट का मतलब क्या है, मतलब किसी को नहीं पता है कि हो सकता है बहुत लेट हो जाए, हो सकता है भाई अगले स्मैकडाउन में भी आ जाए, तो इसका कोई आइडिया नहीं है। एंड ये सेम मुझे जहां तक लगता है, मैं बता रहा हूँ 2020 वाला सीन बनेगा, किसी को पता नहीं चलेगा रोमन कब आने वाले हैं कब नहीं आने वाले हैं, एंड फिर वही बात आ जाएगी you will never see it coming, and उसके बाद Roman Reigns आ जाएंगे। तो अभी को लेके भाई ये कुछ अपडेट अभी के हिसाब से।
बात करते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है jacob fatu को लेके। तो jacob fatu भी कंफर्म है कि वो नई ब्लड लाइन ज्वाइन करेंगे बहुत ही जल्दी, जल्दी ही ज्वाइन कर सकते हैं, because WWE के पास कुछ अलग प्लान्स थे jacob fatu को लेके, लेकिन अभी प्लान्स चेंज कर दिए गए हैं तो उसमें jacob fatu को भी डाला जाता है। फाइटफुल का कहना है Tama Tonga made his WWE debut on SmackDown, aligning himself with Solo Sikoa. One idea that had been floated around internally as a possibility in WWE was to have Jacob Fatu team with Tonga as their fathers Haku and Tonga Kid teamed together in the 80s. तो बताया जा रहा भाई कि jacob fatu जो है ना वो ओरिजिनली इनिशियली प्लान थे tama tonga के साथ टीम अप करने के लिए। WWE ने बैक स्टेज इसको लेके पिचेस कई सारे दिए, कई सारी बातें हुई, लेकिन अब जो ये चीज़ चेंज कर दी गई, tama tonga अलाइन कर चुके हैं खुद को solo sikoa के साथ। तो पहले प्लान्स थे कि Jacob Fatu Tama Tonga as a tag team आएंगे, लेकिन अभी थोड़ा सा जो है ना प्लान्स में स्वर्व आया एंड शायद अब ये हो सकता है कि पहले jacob fatu तो नहीं आए, tama tonga आके ज्वाइन कर चुके हैं solo sikoa को, एंड jacob fatu को बाद के लिए सेव करके रखा गया, बाद में वो आ सकते हैं। अब या तो वो बाद में अनवील किए जा सकते हैं as another mystery bloodline member, यानी तो नॉर्मली उनको अनाउंस किया जा सकता है कि jacob fatu भी है हमारे साथ, तो ये हो सकता है, यानी तो किसी मैच में वही हेल्प करने के लिए मिस्ट्री मेंबर बन के आ सकते हैं, जिस तरीके से रोमन की हेल्प करने solo sikoa clash at the castle 2022 में आए थे। तो अभी के हिसाब से jacob fatu प्लान थे इस वाली स्टोरी के लिए, लेकिन एक अलग तरीके से एक अलग रास्ता था, लेकिन अभी रास्ता थोड़ा चेंज करा गया है, जो रास्ता है वो अल-, अलग किया गया एंड थोड़ा सा पलटा गया है चीज़ों को, बट हाँ एंड में चीज़ें वहीं पे आएगी कि jacob fatu इस स्टोरी के अंदर इन्वॉल्व होंगे, ब्लड लाइन के साथ वो इन्वॉल्व होंगे। फिलहाल के लिए गाइस इस वीडियो के लिए बस ये कुछ अपडेट्स थी। I hope so आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, एंड अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हो एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो भाई कर लो, मेरी मेहनत का फल भी मुझे मिल जाएगा एंड आपको यहाँ पे WWE की अपडेट सबसे पहले मिलती है, वो देने की जिम्मेदारी मेरी है पूरी, मैं ध्यान रखूंगा उसका। आप बस सब्सक्राइब करके रखो चैनल को एंड फॉलो कर लो मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन भी कर सकते हैं आप लोग चाहे तो व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। कभी वीडियो वगैरह की नोटिफिकेशन नहीं जाती तो मैं वहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ। बाकी मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata, bye bye.